बिग बॉस ओटीटी में एक दूसरे के दुश्मन रह चुके दो कंटेस्टेंट अब दोस्तों दोस्त बन चुके हैं। चलिए आइए इनके बारे में बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो लो जी दोस्तों, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं PartikSehajpal Aur DivyaAgarwal की। जी हाँ, अभी आप सभी ने देखा कि बिग बॉस ओटीटी में किस तरीके से इन दोनों ने एक दूसरे की नाक में दम कर दिया था। मतलब प्रीमियर के दिन से ही, स्टेज पर से ही जब ये लोगों का इंट्रोडक्शन हो रहा था, इंट्रोड्यूस हो रहे थे ये लोग, एंट्री हुई ही थी, अभी स्टेज पर ही पहुंचे थे, वहां से ही ये नोकझोंक स्टार्ट हो गई थी और ये नोकझोंक बाद में बड़े-बड़े झगड़ों में तब्दील हुई। हमें पता चला कि दिव्या और प्रतीक जो है भाई बहन वाला बॉन्ड शेयर करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, बहुत सारे गिले शिकवे थे जो कि इस शो के चलते खत्म नहीं हुए थे। दोस्तों, हमने बाहर भी देखा कि divya agarwal काफ़ी कुछ ट्वीट्स जो है वो प्रतीक के लिए करती थी। जब बिग बॉस सीजन 15 में वो गए थे तो उन्होंने कहा था कि ठीक है, मैं तो मैं नहीं हूँ वहाँ पर, अब तो जीत जा प्रतीक। तो मतलब ऐसी चीज़ें दिव्या कहती नजर आती थी और मज़े लेती नजर आती थी। लड़ाइयाँ तो आप सभी ने इनकी देखी है, लेकिन अब दोस्ती हो चुकी है। हाल ही में खतरा खतरा के एपिसोड में ये आ, साथ में दिखाई दिया और वो भी बेहद खुश। उसके बाद divya agarwal ने स्टोरीज डाली, pratik sehajpal ने भी स्टोरीज डाली दिव्या के साथ, जो उनकी बड़ी ही क्यूट सी एक पिक्चर है। तो भाई अब ये भाई बहन जो है एक दूसरे के साथ आ चुके हैं, ऐसा लग रहा है देखकर। आपको क्या है कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।